नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एग्जाम अड्डा फाइव स्टडी पर। इस वक्त की कुछ बड़ी खबरें हैं। उनहत्तर हज़ार अड़सठ सौ मामले में कॉउंसलिंग और नियुक्ति पत्र जल्द, जो भ्रम की स्थिति मित्रों आपके सामने पैदा की जा रही है, हम उस पर प्रकाश डालने वाले हैं। यूपी बीएड आंसर की कल होगा जारी। RO ARO के बम्पर पदों पर भर्ती का NOTIFICATION जल्द आने जा रहा है। इन सभी खबरों के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को जानकारी मिलने वाली है। तो उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल एग्जाम अड्डा फाइव स्टडी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, ऑल वाला NOTIFICATION ऑन कर लीजिए इसी प्रकार की रियल और ऑथेंटिक जानकारी के लिए। कल तक जारी हो सकती है बीएड प्रवेश परीक्षा की उत्तर कुंजी। रुहेलखंड विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा की उत्तर कुंजी सोमवार तक जारी करने की तैयारी कर रहा है। अभी विश्वविद्यालय में ओएमआर सीटों की स्कैनिंग का काम चल रहा है। 20 जुलाई तक पूरा हो जाएगा। 5 अगस्त तक परिणाम जारी कर दिया जाएगा। विश्वविद्यालय की ओर से संयुक्त प्रवेश परीक्षा 6 जुलाई को कराई गई थी। इसमें छः लाख पंद्रह हज़ार अभ्यर्थी शामिल हुए थे। प्रदेश के सभी चौदह सौ अट्ठानवे केंद्रों से ओएमआर सीट प्राप्त होने के बाद इनकी स्कैनिंग का काम शुरू हो गया है। यह कार्य 20 जुलाई तक पूरा हो जाएगा, लेकिन इससे पहले ही सोमवार को विश्वविद्यालय परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी कर सकता है। एक सवाल में गलत, एक सवाल परीक्षा में गलत आया था, उसके दो अंक विश्वविद्यालय की ओर सभी को दिए जा सकते हैं। हालाँकि इस पर अंतिम निर्णय नहीं हो पाया है। तो दोस्तों, कल जो उत्तर कुंजी है वो जारी हो जाएगी संभवतः। तो एक महत्वपूर्ण सूचना हमारे संस्थान के माध्यम से, जो इस बार यूपी बीएड हो या यूपी डीएलएड में प्रवेश लेना चाहते हैं तो हमारे संस्थान के माध्यम से एससी और एसटी का निःशुल्क एडमिशन लिया जा रहा है और जनरल और ओबीसी की बहुत ही न्यूनतम फीस रखी गई है। जो भी हमारे संस्थान में प्रवेश लेना चाहते हैं तो इस मोबाइल नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। मोबाइल नंबर है तिरसठ तिरानवे चौंतीस अस्सी पैंतालीस। फिर से एक बार मोबाइल आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, तिरसठ तिरानवे चौंतीस अस्सी पैंतालीस पर। सीधी भर्ती के खाली पड़े एक हज़ार पदों को भरने के लिए अधियाचन भेजने की तैयारी। सचिवालय रिक्त पदों पर भर्ती जल्द। सचिवालय में रिक्त पद चल रहे सीधी भर्ती के पदों पर जल्द भरा जाएगा। इन पदों को भरने के लिए प्रक्रिया शुरू करने का प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है। इन पदों पर भर्ती का प्रस्ताव उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजा जाएगा। बताया जाता है कि सीधी भर्ती में करीब एक हज़ार से अधिक पद इस समय रिक्त हैं। अपर मुख्य सचिव सचिवालय प्रशासन की अध्यक्षता में आयोजित समीक्षा बैठक में रिक्त पदों को भरे जाने के लिए अधियाचन प्रस्ताव उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एवं अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजने का आदेश अनुभाग एक, दो, तीन, चार, पाँच के अधिकारियों को दिया गया है। सीधी भर्ती में रिक्त पदों के लिए छह सौ समीक्षाधिकारी और सहायक समीक्षाधिकारी के दो सौ पद और कंप्यूटर सहायक के करीब एक सौ पचहत्तर पद रिक्त हैं। पदोन्नति के लिए डीपीसी सभी विभागों को संविदा व ठेका कर्मियों के बारे में बताना होगा। संविदा और ठेके पर कर्मियों को रखने में मनमानी नहीं चलेगी। विभागों को अब यह बताना होगा कि इन्हें रखने की ज़रूरत क्या है और कितने ऐसे कर्मचारी उनके यहाँ रखे गए हैं। सरकारी विभाग, निगमों, प्राधिकरणों और परिषदों में ज़रूरत के आधार पर संविदा आउटसोर्सिंग पर कार्मिकों को रखने की व्यवस्था दी गई है। इनको रखने में मनमानी शिकायतें अक्सर आती रहती हैं। यही नहीं, कई बार जाँच के दौरान मौके पर संविदा व ठेका कर्मी नहीं मिलते हैं, इसलिए कार्मिक विभाग इनका पूरा रिकॉर्ड तैयार कर रहा है। विशेष सचिव कार्मिक राजेश प्रताप सिंह ने सभी अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव और सचिव को इस संबंध में पत्र भेजते हुए ऐसे कार्मिकों के बारे में पूरी जानकारी मांगी है। विभाग में पूछा गया है कि विभाग से पूछा गया है कि उनके यहाँ कितने कर्मचारी हैं और कब से तैनात हैं। विभागों को 18 जुलाई तक कार्मिक विभाग को इसकी सूचना ईमेल के माध्यम से देनी होगी। तो दोस्तों, आने वाले समय में आप लोग देखेंगे सचिवालय से लगभग RO ARO के लगभग साढ़े आठ सौ पद आपके समक्ष देने देखने को मिलेगा और ये जो भर्ती आएगी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सम लोक सेवा आयोग के माध्यम से संभवतः आएगी, क्योंकि पिछली बार आप लोगों ने देखा होगा जो सचिवालय से भर्ती निकली थी किस प्रकार से व्यापक पैमाने पर धांधली हुई थी, आप लोग इसके गवाह हैं। और पेपर भी आप लोगों के आउट हो गए थे। गोरखपुर से किस प्रकार से धड़ल्ले से नकल कराई जा रही थी सेंटर पर, तो आप लोग खुद समझदार हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। यूपी पीएससी एलटी ग्रेड कला के नब्बे पदों पर फंसी नियुक्ति, निदेशालय को दोबारा फाइलें भेज चुका है लोक सेवा आयोग। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के तहत कला विषय में नब्बे चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति फंसी है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें दोबारा भेजी जा चुकी है, लेकिन निदेशालय ने नियुक्ति पर अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया है और अभ्यर्थी के अभ्यर्थी नौकरी के लिए भटक रहे हैं। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 में आयोजित की गई थी। इसके तहत पंद्रह विषयों में दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों की भर्ती होनी थी। इनमें एलटी ग्रेड कला के सात सौ चार सौ सत्तर पद शामिल थे। इनमें एक सौ बानवे पद पुरुष और दो सौ अठहत्तर पद महिला वर्ग के थे। तो मित्रों, जो भर्ती प्रक्रिया लटकी हुई है, जो अभ्यर्थी लगभग 2018 में एग्जाम देने के बाद आज तक नियुक्ति पत्र नहीं पाए हैं, एलटी ग्रेड कला के 90 जो पद, जो यानी कहें कि 90 अभ्यर्थी झूल रहे हैं इधर से उधर, लेकिन शासन इस पर ज़रा भी गंभीर नहीं है।
अब बात करते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में। तो दोस्तों, जैसा आप सभी देख रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से एक भ्रामक खबर चलाई जा रही है कि जो भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट होगी दो चरणों में, एक चार हज़ार और एक अट्ठाईस सौ की। तो मित्रों, जो खबर फैलाई जा रही है वो सरासर मित्रों निराधार है। उस खबर की कोई भी पुष्टि नहीं है। हमने अधिकारियों से भी वार्ता की और जो शिक्षा विभाग के बड़े से बड़े अधिकारी वहाँ से वार्ता करने के बाद पता चला तो मित्रों, जो शिगुफा छोड़ा जा रहा है, दरअसल ये मुद्दा मित्रों चंदे का है। चंदा इकट्ठा करने के लिए ये डर बैठाया जा रहा है आपके अंदर कि आप लोग डरिए और तिजोरी में पैसे आप लोग डालिए, गूगल पे करिए, फ़ोन पे करिए, जिससे उनका तिजोरी उनका तिजोरी और उनका बैंक बैलेंस मजबूत हो, जिससे वो अपने ऐशो आराम की साज सज्जा चीज़ें इकट्ठा कर पाएँ। तो इसीलिए मित्रों आप लोगों को डराया जा रहा है। मित्रों, जब भी आपका अड़सठ सौ की भर्ती प्रक्रिया होगी, सभी को एक साथ नियुक्ति पत्र दी जाएगी। तो आप लोग देखेंगे जुलाई माह आप लोगों के लिए होने जा रहा है। अड़सठ सौ की जो भर्ती प्रक्रिया है उसमें आप लोगों को रिजल्ट देखने को मिलेगा और संभवतः जुलाई माह के लास्ट तक काउंसलिंग शेड्यूल और नियुक्ति की प्रक्रिया भी आप लोगों के समक्ष आ जाएगी। और अब सुनवाई में कुछ भी नहीं रह गया मित्रों, जैसे ही सुनवाई अगर हो जाती है एक से दो घंटे भी, तो समझिए जो जजमेंट है वो एक से दो दिन के अंदर अपलोड हो जाएगा, रिजर्व हो जाएगा। तो आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। अड़सठ सौ का जो लिस्ट है पूरे तरीके से सेफ है और सुरक्षित है। तो आप लोग लगातार सरकार के ऊपर दबाव बनाइए। जो ऊल फजूल की बातें कर रहे हैं कि दो तरीके से भर्ती होंगी, चार हज़ार और अट्ठाईस सौ की अलग अलग, तो आप लोगों को डराने का काम किया जा रहा है। तो हमारे चैनल के माध्यम से लगातार आप लोगों को सूचना दी जा रही है कि ऐसा कुछ होने जा होने वाला नहीं है जो अभ्यर्थियों के द्वारा सोशल मीडिया पर खबरें, भ्रामक खबरें फैलाई जा रही हैं। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी। ऐसे ही जानकारी के साथ आप लोग निरंतर चैनल के साथ बने रहिए।